नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं रीट एग्जाम 2020-21 के लिए क्लास सेवन्थ की NCERT की जो नई वाली बुक है उस बुक के सभी प्रश्न एक ही वीडियो में हल करवाने वाला हूं। यानी आपकी सेवन्थ क्लास की जो सामाजिक विज्ञान की चारों किताबें हैं उनका एक ही वीडियो में आपका सॉल्यूशन होने वाला है। तो दोस्तों आप इसे ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सिक्स क्लास की पुस्तक हमने कंप्लीट कर ली है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सेवन्थ की सामाजिक विज्ञान की बुक। तो दोस्तों NCERT की जो सेवन्थ वाली बुक है ऑल क्वेश्चन इसमें देखने वाले हैं। पीडीएफ आपके कमेंट आ रहे थे सर पीडीएफ आप rewantraj mathematics Telegram group को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर मैं पीडीएफ शेयर भी करूंगा। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन की। लगभग डेढ़ सौ के आसपास हम क्वेश्चन देखने वाले हैं। और दोस्तों सिक्स क्लास की जो बुक थी उसका क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस जो था वंश भास्कर के रचयिता कौन है, तो उसका आंसर सूर्यमल मिश्रण सही रहेगा। से ऑप्शन मैंने गलत बता दिया था तो आप उसको सही कर लेना। और क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठावन जो था राजस्थान की साक्षरता जनगणना 2011 के अनुसार वो छियासठ पॉइंट ग्यारह है, उसमें भी थोड़ी मिस्टेक हो गई थी तो आप सही कर लेना। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, भूगोलवेत्ता अल इंद्रिसी कहाँ का निवासी था? विकल्प अरब, अमीरात, ईरान या इनमें से कोई नहीं। तो प्यारे साथियों पहले का राइट आंसर अरब रहेगा। भूगोलवेत्ता अल इंद्रिसी अरब का निवासी था। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है आंसर। प्रश्न नंबर दो, अरबी भाषा में विदेशी को कहा जाता है आगंतुक, परदेशी, अजनबी या पर्यटक। मेरे प्यारे साथियों दूसरे का राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर अरबी भाषा में विदेशी को दोस्तों अजनबी कहा जाता है। से ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है, गौड़ निम्नलिखित आधुनिक राज्य का नाम है आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, बंगाल या गुजरात। गौड़ किसका आधुनिक राज्य, किस आधुनिक राज्य का नाम है बताएं दोस्तों। तीसरे का राइट आंसर। प्रश्न नंबर तीस का तीन का राइट आंसर से ऑप्शन बंगाल सही रहेगा। प्रश्न नंबर चार, अफगानिस्तान के गजनी प्रदेश का पुराना नाम क्या है? गज्जन, द्रविड़, गौड़ या इनमें से कोई नहीं। चौथे का राइट आंसर बताएं, अफगानिस्तान के गजनी प्रदेश का पुराना नाम क्या है? तो प्यारे साथियों प्रश्न नंबर जो चार आप देख रहे हैं इसका right answer Gajjan, option number A correct answer रहेगा। प्रश्न नंबर पांच की ओर बढ़ते हैं, मुसलमानों के धर्म ग्रंथ का नाम क्या है? विकल्प कुरान शरीफ, जैन अवेस्ता, रामायण या बाइबिल। दोस्तों कल ईसाई धर्म से संबंधित था, आज मुसलमानों के धर्म ग्रंथ का नाम पूछा गया है। प्रश्न नंबर पांच का right answer Quran Sharif, option number A आपका करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर छह की ओर बढ़ते हैं, आठवीं सदी के मध्य दंती दुर्ग ने चालुक्य स्वामी की अधीनता से इनकार करके किस नए राज्य, किस नए राजवंश की स्थापना की? विकल्प गुजर प्रतिहार, राष्ट्रकूट, पाल या चोल। ये चार विकल्प आपके सामने हैं। प्रश्न नंबर छः का सही आंसर रहेगा Rashtrakuta, option number B correct answer है छठे में। प्रश्न नंबर सात में आ जाइए। एलोरा की गुफा में बना भगवान विष्णु का नरसिंह के रूप में भित्ति चित्र किस काल का है? एलोरा की जो गुफा है उसमें भगवान विष्णु का जो नरसिंह रूप में भित्ति चित्र बना हुआ है वह किस काल का है? विकल्प राष्ट्रकूट काल, चालुक्य काल, गुजर प्रतिहार काल या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर सात का पहला ऑप्शन सही रहेगा, राष्ट्रकूट काल का है, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर आठ की तरफ आते हैं। हिरण्यगर्भ का शाब्दिक अर्थ क्या है? हिरण का गर्भ, सोने का गर्भ, एक प्रकार का अनुष्ठान या उपयुक्त सभी। प्रश्न नंबर आठ का सही आंसर बताना है। प्रश्न नंबर आठ का सही आंसर दोस्तों क्या रहेगा? हिरण्यगर्भ का अर्थ है सोने का गर्भ, बे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा प्रश्न नंबर आठ में। अगला है दोस्तों, कल्हण द्वारा रचित संस्कृत काव्य राजतरंगिणी में कहाँ पर शासन करने वाले राजाओं का इतिहास दर्ज है? कल्हण ने जो संस्कृत काव्य लिखा है राजतरंगिणी, उसमें कहाँ के शासन करने वाले राजाओं का इतिहास दर्ज है दोस्तों? कश्मीर, बंग, कलिंग या विदर्भ, ये चार विकल्प आपके सामने हैं। प्रश्न नंबर नौ का सही answer Kashmir, option number A correct answer. प्रश्न नंबर दस है, गजनी के सुल्तान महमूद ने भारत के किस प्रख्यात मंदिर को लूटा था? गजनी के सुल्तान महमूद ने भारत के किस प्रख्यात मंदिर को लूटा था? विकल्प हैं काशी विश्वनाथ मंदिर, सोमनाथ मंदिर, केदारनाथ मंदिर या इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न नंबर दस का सही आंसर सोमनाथ मंदिर, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर ग्यारह की ओर बढ़ते हैं। ग्यारहवां प्रश्न है, दिल्ली के सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी कौन थी? रजिया, चांद बीबी, मेहरुनिसा या इनमें से कोई नहीं। सुल्तान इल्तुतमिश जो दिल्ली का सुल्तान था उसकी बेटी का नाम क्या था ये बताना है। प्रश्न नंबर ग्यारह में जो दोस्तों राइट आंसर रहेगा वे ऑप्शन नंबर ए रजिया, इसका करेक्ट आंसर है। रजिया इल्तुतमिश की बेटी का नाम था। प्रश्न नंबर बारह है, गैरिसन शहर में रहते थे व्यापारी लोग, रक्षक सैनिक, राज परिवार के लोग या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर बारह का राइट आंसर बताना है, गैरिसन शहर में कौन रहते थे?
दोस्तों गैरिसन शहर में रक्षक सैनिक रहते थे। बे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा प्रश्न नंबर बारह का। प्रश्न नंबर तेरह की ओर आते हैं। फारसी में बदंगा कहा जाता है गुलामों को, मुक्ति को, जमींदारों को या सरदारों को। फारसी भाषा में बदंगा किसे कहा जाता है ये आपसे पूछा है। तो दोस्तों बदंगा जो है गुलामों को कहा जाता है। विकल्प नंबर ए प्रश्न नंबर तेरह का सही आंसर है। प्रश्न नंबर चौदह की ओर आते हैं। खराज किसे कहा जाता था? खराज क्या है दोस्तों? संपत्ति कर, कृषि कर, उत्तराधिकार कर या इक्ता कर। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। खराज जो है दोस्तों वह एक कृषि कर है, खराज ध्यान रखना है। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। प्रश्न नंबर अगला पंद्रवा, शेर शाह सूर ने किस शासक को हराकर दिल्ली पर अधिकार कर लिया था? इब्राहिम लोदी, राणा सांगा, बाबर या हुमायूं। ये चार विकल्प आपके सामने हैं। शेर शाह सूरी ने किस शासक को हराकर दिल्ली पर अधिकार कर लिया था? तो दोस्तों इसने हराया था हुमायूं को। ऑप्शन नंबर दे आपका पंद्रहवें में राइट आंसर है। प्रश्न नंबर सोलह की तरफ आए। भारत में किस मुगल बादशाह ने सबसे पहले तोपों का इस्तेमाल युद्धों में किया था? काफी अच्छा क्वेश्चन है। कौन सा मुगल बादशाह था जिसने सबसे पहले तोपों का इस्तेमाल युद्ध में किया था? हुमायूं, बाबर, औरंगजेब या अकबर। ये चार विकल्प आपके सामने हैं। प्रश्न नंबर सोलह का आपको आंसर बताना है। सोलहवें का जो राइट आंसर है वह बनेगा ऑप्शन नंबर बी बाबर, इसका करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर सत्रह देखेंगे। 1526 ईस्वी में दिल्ली के किस शासक को हराकर बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की थी? 1526 की बात है। प्रश्न विकल्प पहला इब्राहिम लोदी, दूसरा सिकंदर लोदी, तीसरा राणा सांगा या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर सत्रह का सही आंसर रहेगा इब्राहिम लोदी, विकल्प नंबर ए। इब्राहिम लोदी को हराकर बाबर ने जो है मुगल वंश की स्थापना की थी 1526 में। अगला है आपका अठारहवां क्वेश्चन, औरंगजेब के शासनकाल में मनसबदारों की संख्या कितनी थी? काफी पॉपुलर क्वेश्चन है। औरंगजेब के शासनकाल में मनसबदारों की संख्या आपसे पूछी गई है। विकल्प हैं उनतीस, पैंतीस, उन्यासी या पैंतालीस। प्रश्न नंबर 18 का सही आंसर ऑप्शन नंबर से उन्यासी मनसबदार थे दोस्तों। अगला क्वेश्चन, अकबरनामा और आईने अकबरी किसकी कृतियां हैं? अकबर की, टोडरमल की, अबुल फजल की या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर 19 है, अकबरनामा और आईने अकबरी किसने लिखी है या किसकी कृतियां हैं? तो दोस्तों ये कृतियां हैं अबुल फजल की। आपका ऑप्शन नंबर से करेक्ट आंसर रहेगा मेरे प्यारे साथियों प्रश्न नंबर 19 में। प्रश्न नंबर 20 की ओर बढ़ते हैं। इससे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए।
अगला है, किस मुगल महिला ने महिला के बचपन का नाम मेहरुनिसा था? देखिए, किस मुगल महिला के बचपन का नाम मेहरुनिसा था? मुमताज महल, हमीदा बानो, रुकैया बेगम या नूर जहां, ये चार विकल्प हैं। तो मेहरुनिसा जो है वह नूर जहां का बचपन का नाम था दोस्तों। दे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है बीसवें में। प्रश्न नंबर 21 की ओर बढ़ते हैं। कुतुब मीनार पांच मंजिली इमारत है, इस इमारत की पहली मंजिल का निर्माण किसने करवाया था? काफी अच्छा क्वेश्चन है। कुतुब मीनार जो है पांच मंजिली इमारत है, इसकी पहली मंजिल का निर्माण किसने करवाया ये पूछा गया है। विकल्प है इल्तुतमिश, इब्राहिम लोदी, अलाउद्दीन खिलजी या कुतुबुद्दीन ऐबक। तो प्यारे साथियों, इसका सही answer Qutubuddin Aibak, option number D correct answer रहेगा। प्रश्न नंबर 22 की ओर बढ़ते हैं। शिव की स्तुति के लिए बनाए गए कंदरिया महादेव मंदिर के मुख्य सभा भवन यानी महामंडप में आयोजन होता था। किसका आयोजन होता था? शिव की स्तुति के लिए बनाए गए कंदरिया महादेव मंदिर के मुख्य सभा भवन में यज्ञ का, नृत्य का, सामूहिक भोजन का या पूजा अर्चना का, ये चार विकल्प हैं बाईसवें प्रश्न में। प्रश्न नंबर 22 का सही आंसर नृत्य का, ऑप्शन नंबर बी सही रहेगा। अगला है तेईसवां, तंजावुर के राज राजेश्वर मंदिर के निर्माणकर्ता का नाम क्या है? तंजावुर में जो राज राजेश्वर मंदिर बना हुआ है उसके निर्माणकर्ता का नाम आपसे पूछा गया है। पहला विकल्प चंदेल राजा धंगदेव, दूसरा विकल्प राजा राजदेव, तीसरा राजेंद्र प्रथम, चौथा है इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर तेईस का right answer option number B रहेगा, राजा राजदेव ने इसका निर्माण करवाया था, बे ऑप्शन सही है। प्रश्न नंबर चौबीस में आ जाइए, स्वर्ण मंदिर और उसका पवित्र सरोवर कहाँ पर स्थित है? अमृतसर में, चंडीगढ़ में, लुधियाना में या जालंधर में? बताइए दोस्तों चौबीसवें का राइट आंसर, स्वर्ण मंदिर और उसका पवित्र सरोवर कहाँ पर बना हुआ है? प्रश्न नंबर चौबीस का सही आंसर अमृतसर रहेगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। प्रश्न नंबर पच्चीस की ओर बढ़ते हैं। गजनी का सुल्तान महमूद गजनबी दक्षिण भारत के किस राजा के समकालीन था? गजनी का सुल्तान महमूद गजनबी दक्षिण भारत के किस राजा के समकालीन था? राजराज प्रथम, राजेंद्र प्रथम, राजा राजदेव या इनमें से सभी? जो गजनी का सुल्तान महमूद गजनवी था दोस्तों, वह दक्षिण भारत के राजेंद्र प्रथम राजा के समकालीन था। बे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर पच्चीसवें में। प्रश्न नंबर छब्बीस है, बारहवीं शताब्दी में अजमेर राजस्थान किन राजपूत राजाओं की राजधानी थी? बारहवीं शताब्दी में अजमेर जो है किन राजपूत राजाओं की राजधानी थी? कच्छावा, सिसोदिया, चौहान या तोमर? बताइए छब्बीसवें का आंसर।
बारहवीं शताब्दी में जो अजमेर था दोस्तों वह चौहान राजाओं की राजधानी थी। से ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा 26 में। प्रश्न नंबर 27 है, मणिग्रामम और नानादेशी थे। मणिग्रामम और नानादेशी क्या थे दोस्तों? व्यापारियों का संघ, शिल्पकारों का संघ, किसानों का संघ या इनमें से कोई नहीं। सत्ताईसवां काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न नंबर 27 का सही आंसर व्यापारियों का संघ, विकल्प नंबर एक आपका करेक्ट आंसर है। अगला है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी 1330 में, 1335 में, 1336 में या 1333 में। चार विकल्प आपके सामने हैं। प्रश्न नंबर 28 का सही आंसर क्या होगा? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना मेरे प्यारे साथियों वह हुई थी आपके 1336 में, विकल्प नंबर से आपका सही आंसर है। प्रश्न नंबर उनतीस की तरफ आते हैं। सत्रहवीं शताब्दी में किस शहर को मक्का का प्रस्थान द्वार कहा जाता था? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बंबई, सूरत, कोचीन या पोरबंदर। सत्रहवीं शताब्दी में किस शहर को मक्का का प्रस्थान द्वार कहा जाता था दोस्तों? प्रस्थान द्वार जो है दोस्तों सूरत को कहा जाता था। बे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर बनेगा प्रश्न नंबर उनतीस का। तीसवां प्रश्न है, चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में कालीकट पहुँचने वाला नाविक वास्को डिगामा किस देश का निवासी था? पुर्तगाल, ब्रिटेन, हॉलैंड या फ्रांस? बताइए तीस का राइट आंसर। वास्को डिगामा किस देश का निवासी था दोस्तों, ये पूछा है आपसे। प्रश्न नंबर तीस का राइट आंसर पुर्तगाल, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। प्रश्न नंबर इकतीस की ओर आते हैं। बादशाह अकबर के प्रसिद्ध सेनापति मान सिंह ने बिहार और झारखंड की किस शक्तिशाली जनजाति पर हमला करके उन्हें लूटा था? बादशाह अकबर के जो प्रसिद्ध सेनापति थे दोस्तों मान सिंह, उन्होंने बिहार और झारखंड की किस शक्तिशाली जनजाति पर हमला करके उन्हें लूट लिया था? ऑप्शन है गोंड, चेर, संथाल या भील। ये चार विकल्प आपके सामने हैं। प्रश्न नंबर इकतीस का राइट आंसर बताना है। तो वह जनजाति दोस्तों चेर जनजाति थी। बे ऑप्शन आपका इकतीस में करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर बत्तीस, किस मुगल बादशाह ने अपने संस्मरण के संस्मरण में बंजारों का उल्लेख किया है? वह कौन सा मुगल बादशाह है जिसने अपने संस्मरण में बंजारों का उल्लेख किया? जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब या इनमें से कोई नहीं? प्रश्न नंबर बत्तीस का राइट आंसर रहेगा विकल्प number A Jahangir correct answer है। प्रश्न नंबर तैंतीस की ओर बढ़ते हैं।
प्रश्न नंबर तैतीस है, सत्रहवीं सदी के पूर्वार्ध में किन जनजातियों के राज्य में राज जनगणना हुई थी? किन जनजातियों के राज्य में जनगणना हुई थी? गोंड, अहोम, मुंडा या संथाल, ये चार विकल्प हैं। प्रश्न नंबर तैतीस का राइट आंसर जो रहेगा दोस्तों वह रहेगा ऑप्शन नंबर बी अहोम। अगला क्वेश्चन चौंतीसवां, सोलह सौ बासठ ईस्वी में मुगल सेना ने अहोम राज्य पर हमला किया था, तब मुगल सेना का नेतृत्व किसने किया था? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मान सिंह, आसिफ खान, बैरम खान या मीर जुमला? बताइए दोस्तों चौंतीस का सही आंसर क्या रहेगा? सोलह सौ बासठ में मुगल सेना ने जब अहोम राज्य पर हमला किया था तब मुगल सेना का नेतृत्व कौन कर रहे थे? तो दोस्तों उनका नाम था मीर जुमला। देव नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है प्रश्न नंबर चौंतीस का। प्रश्न नंबर पैंतीस है, विश्व प्रसिद्ध आक्रमणकारी चंगेज खान किस जनजाति का था? मंगोल, तुर्क, बलूची या इनमें से कोई नहीं? चार विकल्प आपके सामने प्रश्न नंबर पैंतीस में। प्रश्न नंबर पैंतीस का सही आंसर विकल्प नंबर ए रहेगा, मंगोल जनजाति का था दोस्तों चंगेज खान। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर छत्तीस, नयनार संत किसके उपासक थे? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रीट की दृष्टि से दोस्तों। शिव, विष्णु, राम या ब्रह्मा? बताइए छत्तीसवें का राइट आंसर। नयनार संत किसके उपासक थे मेरे प्यारे साथियों? नयनार जो संत है दोस्तों वह शिव के उपासक थे। ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है छत्तीसवें में। प्रश्न नंबर सैंतीस की ओर आते हैं, रामानुज ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? अद्वैतवाद, विशिष्टाद्वैतवाद, सूफीवाद या इनमें से कोई नहीं? प्रश्न नंबर सैंतीस का सही आंसर विशिष्टाद्वैतवाद रहेगा, बे ऑप्शन बिल्कुल सही। प्रश्न नंबर अड़तीस है, भारत के सर्वाधिक प्रभावशाली दार्शनिक शंकर का जन्म कहाँ हुआ था? तमिलनाडु में, कर्नाटक में, केरल में या इनमें से कोई नहीं? प्रश्न नंबर अड़तीस का राइट आंसर केरल रहेगा, ऑप्शन नंबर से। दार्शनिक शंकर का जन्म केरल में हुआ था। अगला है, सूफी ओलिया ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? दिल्ली, अजमेर, गुलबर्ग या श्रीनगर? सूफी ओलिया ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है दोस्तों? अजमेर में है। बिल्कुल B option, B option correct answer है प्रश्न नंबर उनचालीस का। प्रश्न नंबर चालीस है, मीराबाई किस संत की अनुयायी बन गई थी? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। संत रविदास, संत कबीर, संत रामानंद या इनमें से कोई नहीं? मीराबाई जो थी किस संत की अनुयायी बनी थी दोस्तों, ये बताना है चालीसवें में। तो वह बनी थी दोस्तों संत रविदास की अनुयायी। ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है चालीसवें में। प्रश्न नंबर इकतालीस है, पुरी में जगन्नाथ मंदिर का निर्माण करवाने वाले राजा का क्या नाम था?
पुरी में जगन्नाथ मंदिर किसने बनवाया दोस्तों? विकल्प है अनंग भीम तृतीय, अनंत वर्मन, राजराज प्रथम या इनमें से कोई नहीं। बताएँ दोस्तों इकतालीस का राइट आंसर। बिल्कुल अनंत वर्मन यहाँ पर राइट आंसर बे ऑप्शन रहेगा इकतालीस का। बयालीस नंबर है, किस आधुनिक प्रदेश का पुराना नाम राजपुताना था? विकल्प है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान या गुजरात। राजपुताना किसका पुराना नाम था दोस्तों? राजस्थान का ही पुराना नाम राजपुताना था। से ऑप्शन बिल्कुल सही है बयालीस में। प्रश्न नंबर तैंतालीस है, राजस्थान के किस राज दरबार ने उत्तर भारत की विशिष्ट नृत्य शैली कथक को संरक्षण दिया? रणथंभौर राज दरबार, चित्तौड़ राज दरबार, जयपुर राज दरबार या जोधपुर राज दरबार? दोस्तों इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ही पड़ेगा आपको, जल्दी से कर लीजिए, वीडियो को लाइक जरूर करें। तैंतालीस नंबर का राइट आंसर जयपुर राज दरबार, विकल्प नंबर से बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर चौवालीस, भरतनाट्यम किस प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तमिलनाडु, केरल, उड़ीसा या मणिपुर, ये चार विकल्प। भरतनाट्यम जो है दोस्तों वह तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है, विकल्प नंबर ए चौवालीस का बिल्कुल सही है। पैंतालीसवें में आ जाइए, सातवीं शताब्दी में किस विदेशी यात्री ने पाया कि बंगाल में सर्वत्र संस्कृत से संबंधित भाषाओं का प्रयोग हो रहा था? इत्सिंग, ह्यूनसांग, फा सिएन या इनमें से कोई नहीं। सातवीं शताब्दी में कौन सा विदेश यात्री ने यह देखा कि बंगाल में सब जगह संस्कृत संबंधी भाषाओं का ही प्रयोग हो रहा था? तो वह थे ह्यूनसांग। बे ऑप्शन बिल्कुल सही है पैंतालीस में। प्रश्न नंबर छियालीस की ओर बढ़ते हैं। नादिर शाह ने सत्रह सौ उनचालीस में दिल्ली पर आक्रमण कर खूब लूटपाट मचाई, वह कहाँ का शासक था? कौन? नादिर शाह। दोस्तों ये पूछा गया है कि नादिर शाह जिसने सत्रह सौ उनचालीस में दिल्ली पर आक्रमण करके खूब लूट की थी, वह कहाँ का शासक था? ईरान, अफगानिस्तान, तुर्की या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर छियालीस का सही आंसर ईरान, विकल्प नंबर ए बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर सैंतालीस की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से किस सूबेदार ने अवध की सत्ता हथिया ली थी? निजाम उल मुल्क आसफ जाह, बुरहान उल मुल्क सादत खान, मुर्शिद कुली खान या इनमें से कोई नहीं। देखिए क्वेश्चन क्या है, निम्न में से किस सूबेदार ने अवध की सत्ता हथिया ली थी दोस्तों?
प्रश्न नंबर सैंतालीस का सही आंसर रहेगा विकल्प नंबर दो, बुरहान उल मुल्क सादत खान। बे ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। प्रश्न नंबर 48 की ओर आते हैं। राज करेगा खालसा, यह नारा किस सिख गुरु ने दिया था? दोस्तों इंपॉर्टेंट है रीट की दृष्टि से। राज करेगा खालसा यह नारा किस सिख गुरु ने दिया था? गुरु तेग बहादुर, गुरु गोविंद सिंह, गुरु अर्जुन देव या गुरु अंगद। ये चार विकल्प आपके सामने हैं। अड़तालीसवें का राइट आंसर राज करेगा खालसा, यह है नारा जो दोस्तों है वह गुरु गोविंद सिंह ने दिया था। बे ऑप्शन बिल्कुल सही है प्रश्न नंबर 48 में। प्रश्न नंबर 49 की तरफ आ जाइए। चौथ और सर देशमुखी नामक कर वसूलते थे। कौन कर वसूलते थे सर देशमुखी और चौथ नामक? मुगल, सिख, मराठे या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर उनचालीस का राइट, उनपचास का राइट आंसर मराठे वसूलते थे सर देशमुखी और चौथ नामक कर से ऑप्शन बिल्कुल राइट है। प्रश्न नंबर पचास, किसके राज में भरतपुर शक्तिशाली राज्य के रूप में उभरा था? चूड़ामन, सूरजमल, गोकुला या इनमें से कोई नहीं। किसके राज में भरतपुर जो है शक्तिशाली राज्य के रूप में उभरा था दोस्तों? बिल्कुल सूरजमल जाट, यहाँ पर बे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा मेरे प्यारे साथियों। पचासवें क्वेश्चन का फिफ्टी लगा चुके हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिए। इक्यावन नंबर आपके सामने प्रदर्शित है। प्राकृतिक पर्यावरण का घटक है वायु, पार्क, इमारत या स्मारक। बताइए दोस्तों इक्यावन नंबर का राइट आंसर। इक्यावन नंबर का राइट आंसर वायु रहेगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला है मानव निर्मित घटक कौन सा है? सड़क, पुल, परिवहन या उपयुक्त सभी। बावन नंबर जो क्वेश्चन है दोस्तों उसका राइट आंसर उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर दे बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर तिरपन है, पर्यावरण यानी एनवायरमेंट शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच शब्द एनवायरोनेर से हुई है, जिसका अर्थ क्या है? पर्यावरण जो शब्द है उसकी उत्पत्ति जो है एनवायरमेंट शब्द की उत्पत्ति जो है उस वह फ्रेंच शब्द एनवायरोनेर से हुई है, जिसका अर्थ क्या होता है? प्रकृति, पड़ोस, मैदान या इनमें से कोई नहीं। तिरपन नंबर का राइट आंसर विकल्प नंबर बे रहेगा, पड़ोस इसका राइट आंसर है। प्रश्न नंबर चौपन, प्रत्येक वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? काफी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। विश्व पर्यावरण दिवस प्रत्येक साल कब मनाया जाता है? पाँच सितंबर, चौदह नवंबर, पाँच जून या पंद्रह अगस्त, ये चार विकल्प हैं। प्रश्न नंबर चौपन का सही आंसर पाँच जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड एनवायरमेंटल डे, तो सही ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है स्थल मंडल का घटक कौन सा नहीं है? पहाड़, पठार, मैदान या समुद्र।
प्रश्न नंबर पचपन कह रहा है कि स्थल मंडल का कौन सा घटक नहीं है? तो दोस्तों स्थल मंडल में जो है समुद्र शामिल नहीं है। दे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है पचपनवें में। प्रश्न नंबर छप्पन की ओर बढ़ते हैं। पृथ्वी की सबसे आंतरिक परत कौन सी है? <coughs> पृथ्वी की सबसे आंतरिक परत का नाम बताना है। परपर्टी, मेंटल, क्रोड या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर छप्पन का राइट आंसर क्रोड जो है पृथ्वी की सबसे आंतरिक परत है। से ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर सत्तावन, विश्व की सबसे गहरी खान स्थित है दक्षिण अफ्रीका में, न्यूजीलैंड में, ऑस्ट्रेलिया में या संयुक्त राज्य अमेरिका में? विश्व की सबसे गहरी खान कहाँ पर स्थित है दोस्तों? विश्व की जो सबसे गहरी खान है वह दक्षिण अफ्रीका में है दोस्तों। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। प्रश्न नंबर अट्ठावन, पृथ्वी की त्रिज्या कितनी है? छह हजार दो सौ इकहत्तर किलोमीटर, छह हजार तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर, छह हजार चार सौ इकहत्तर किलोमीटर या इनमें से कोई नहीं है। देखिए सातवीं क्लास का क्वेश्चन है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रकार के आंकड़े परीक्षा में आपके पूछे जा सकते हैं। पृथ्वी की त्रिज्या जो है वो छह हजार तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है अट्ठावन का। प्रश्न नंबर उनसाठ है, इग्नियस का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? हवा, पानी, अग्नि या मृदा? बताए देखिए इसका राइट आंसर। इग्नियस का जो शाब्दिक अर्थ होता है मेरे प्यारे साथियों वह अग्नि होता है। से ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर साठ, लाल किला किस पत्थर से बना हुआ है? संगमरमर, लाल बलुआ पत्थर, सलेटी पत्थर या इनमें से कोई नहीं। लाल किला जो कि दिल्ली में स्थित है वह किस पत्थर से बना हुआ है दोस्तों? वह बना हुआ है लाल बलुआ पत्थर से। बे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर प्रश्न नंबर साठ का। इकसठ में आते हैं दोस्तों। इकसठवां है, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा? एंजल जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? देखिए स्टार लगा लीजिए इस क्वेश्चन को। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात का नाम है एंजल जलप्रपात, वह कहाँ पर स्थित है? विकल्प देख लीजिए, दक्षिण अमेरिका में, उत्तरी अमेरिका में, अफ्रीका में या एशिया में। तो दोस्तों विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात एंजल जलप्रपात जो है वह दक्षिण अमेरिका में स्थित है। विकल्प नंबर ए बिल्कुल सही आंसर इकसठ का। बासठवां क्वेश्चन है, मैदानी क्षेत्र में नदी के बड़े मोड़ों को क्या कहा जाता है? चाप झील, विसर्प, तटबंध या इनमें से कोई नहीं।
मैदानी क्षेत्र में जो नदी के बड़े मोड़ होते हैं दोस्तों, उन्हें विसर्प कहा जाता है मेरे प्यारे साथियों, विसर्प। बे ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। प्रश्न नंबर तिरसठ की ओर बढ़ते हैं। नदी अपने मुहानों पर अवसादों को जमा करती है, उससे किसका निर्माण होता है? स्टार लगा लीजिए एक बार फिर से। नदी अपने मुहानों पर अवसादों को जमा करती है, उससे किसका निर्माण होता है? तटबंध, विसर्प, डेल्टा या वितरिका, बताइए। तो दोस्तों उससे जो है डेल्टा का निर्माण होता है। से ऑप्शन तिरसठ का बिल्कुल राइट आंसर। प्रश्न नंबर चौसठ, समुद्र की तरंगे किनारों पर अवसाद जमा करती है, उससे किसका निर्माण होता है? समुद्री गुफा, समुद्री पुलिन, समुद्र भृगु या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों समुद्र की जो तरंगे हैं किनारों पर जब अवसाद जमा करती है तो समुद्री पुलिन का निर्माण होता है। बे ऑप्शन बिल्कुल सही है चौसठ का। प्रश्न नंबर पैंसठ, भूकंप की तीव्रता किससे मापी जाती है? रिएक्टर स्केल पर, मिमी मिलीमीटर स्केल पर, सेंटीग्रेड पर या इनमें से कोई नहीं। बताइए दोस्तों पैंसठ का राइट आंसर। भूकंप की जो तीव्रता है कि कितनी अधिक तीव्रता के साथ भूकंप आया है वह किस पैमाने पर मापी जाती है? तो दोस्तों वह मापी जाती है रिएक्टर स्केल पर। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर पैंसठ का। प्रश्न नंबर छियासठ है, वायुमंडल में किस गैस की मात्रा सर्वाधिक है? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या ओजोन। ये चार विकल्प आपके सामने प्रदर्शित है। वायुमंडल में सर्वाधिक जो गैस पाई जाती है वह नाइट्रोजन पाई जाती है। बे विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर 67 में आए, वायुमंडल में ऑक्सीजन कितनी मात्रा में पाई जाती है? पंद्रह परसेंट, इक्कीस परसेंट, पच्चीस परसेंट या दस परसेंट। दोस्तों वायुमंडल में जो ऑक्सीजन की मात्रा है वह 21 परसेंट है। बे ऑप्शन सड़सठ का बिल्कुल राइट आंसर बन गया है। प्रश्न नंबर अड़सठ है, तापमान को मापने की मानक इकाई जो डिग्री सेल्सियस है उसका आविष्कार किसने किया था? स्टार लगा लीजिए दोस्तों। डिग्री जो है डिग्री सेल्सियस तापमान तापमान मापने की इकाई है, मानक इकाई, उसका आविष्कार किसने किया? पहला ऑप्शन ग्राहम बेल, दूसरा ऑप्शन थॉमस एल्वा एडिसन, तीसरा एंडर्स सेल्सियस या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर अड़सठ का right answer Anders Celsius, correct answer से ऑप्शन। प्रश्न नंबर उनसत्तर है, वायुमंडल की कौन सी परत हवाई जहाज उड़ाने के लिए सबसे उपयुक्त है? यानी हवाई जहाज कौन सी परत में उड़ती है दोस्तों? क्षोभ मंडल, मध्य मंडल, समताप मंडल या इनमें से कोई नहीं।
हवाई जहाज है दोस्तों वह आपके समताप मंडल में उड़ती है मेरे प्यारे साथियों। ऑप्शन नंबर से आपका बिल्कुल सही हो गया है। प्रश्न नंबर सत्तर में आ जाइए। खनिज ईंधनों कौन कौन से, कोयला, पेट्रोलियम आदि के जलाने पर वायुमंडल में किस गैस की वृद्धि हो रही है? जब खनिज ईंधन, कोयला, पेट्रोल जल रहा है तो वायुमंडल में कौन सी गैस बढ़ रही है दोस्तों? नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर से कार्बन डाइऑक्साइड गैस की वृद्धि हो रही है। C option CO two correct answer. अगला है इकहत्तर नंबर, प्रत्येक वर्ष विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? स्टार लगा लीजिए दोस्तों। प्रत्येक वर्ष विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च को, 25 मार्च को, 10 मार्च को या 8 मार्च को? बताइए दोस्तों। प्रत्येक साल विश्व जल दिवस जो है दोस्तों वह आपके 22 मार्च को मनाया जाता है दोस्तों। 22 मार्च याद रखिएगा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही। सुनामी किस भाषा का शब्द है दोस्तों? बहत्तरवां क्वेश्चन आ चुका है। सुनामी किस भाषा का शब्द है? जापानी भाषा का, चीनी भाषा का, अरबी भाषा का या इनमें से कोई नहीं? सुनामी जो है दोस्तों कौन सी भाषा का शब्द है? तो जापानी भाषा का शब्द है कौन सा? सुनामी। बिल्कुल ए ऑप्शन करेक्ट आंसर 72 का। प्रश्न नंबर तिहत्तर देखिए, पृथ्वी की सतह का कितना भाग जल से ढका हुआ है? दो बटा तीन भाग, एक बटा तीन भाग, तीन बटा चार भाग या इनमें से कोई नहीं। पृथ्वी की सतह का कितना भाग जल से ढका हुआ है दोस्तों? तो यह है तीन बटा चार भाग जल से ढका हुआ, तो से ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर तिहत्तर का। प्रश्न नंबर सेवेंटी फोर, महासागर के जल में पाया जाता है sodium chloride, calcium carbonate, chlorofluorocarbon या इनमें से कोई नहीं। बताएँ दोस्तों, महासागर के जल में क्या पाया जाता है? महासागर के जल में दोस्तों सोडियम क्लोराइड NaCl पाया जाता है। आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो गया है। प्रश्न नंबर पिचहत्तर की ओर आते हैं। विश्व का सबसे बड़ा सांप कौन सा है? सबसे बड़ा पूछा हुआ है दोस्तों, कोबरा, अजगर, एनाकोंडा या करेत। चार विकल्प आपके सामने हैं दोस्तों पिचहत्तर नंबर में। विश्व का सबसे बड़ा सांप कौन सा है? दोस्तों सबसे बड़ा सांप विश्व का एनाकोंडा है। ऑप्शन नंबर छह आपका बिल्कुल सही हो गया है पिचहत्तर में। प्रश्न नंबर सेवेंटी सिक्स है, ब्राजील के कौन से वन पृथ्वी के फेफड़े की तरह प्रतीत होते हैं? उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन, दूसरा है उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन, तीसरा शीतोष्ण सदाबहार वन, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों ब्राजील के अंदर जो वन पाए जाते हैं वे कौन से पृथ्वी के फेफड़े की तरह प्रतीत होते हैं? तो उन वनों का नाम है दोस्तों उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन। बिल्कुल ए ऑप्शन 76 का करेक्ट आंसर।
प्रश्न नंबर सतहत्तर है, किस क्षेत्र को विश्व का फलोद्यान कहा जाता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सा क्षेत्र विश्व का फलोद्यान कहा जाता है? भूमध्य सागरीय प्रदेश, हिमालयी क्षेत्र को, उपमहाद्वीपों के भीतरी भागों का, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों विश्व का फलोद्यान जो है वह भूमध्य सागरीय प्रदेश को कहा जाता है। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। प्रश्न नंबर अठहत्तर में आ जाइए, सील और वालरस पाए जाते हैं रेगिस्तानी प्रदेशों में, ध्रुवीय प्रदेशों में, शीतोष्ण प्रदेशों में या इनमें से कोई नहीं। सील और वालरस कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों? दोस्तों ये पाए जाते हैं ध्रुवीय प्रदेशों में। बे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर प्रश्न नंबर अठहत्तर का। अगला है उन्यासी नंबर, प्रारंभिक मनुष्य निवास करते थे वृक्षों के नीचे, गुफाओं में, ए और बे दोनों जगह या इनमें से कोई नहीं। 79 का सही विकल्प सही रहेगा दोस्तों, सही विकल्प बिल्कुल सही है। वृक्षों के नीचे और गुफाओं दोनों में जो है प्रारंभिक मनुष्य निवास करते थे, से ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। अगला है, कौन सा सड़क मार्ग दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को जोड़ता है? राष्ट्रीय राजमार्ग, राज्य राजमार्ग, एक्सप्रेस वे या स्वर्ण चतुर्भुजीय महामार्ग। कौन सा सड़क मार्ग जो है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को जोड़ता है दोस्तों, जोड़ने का कार्य करता है? प्रश्न नंबर जो 80 आप देख रहे हैं, इसका राइट आंसर स्वर्ण चतुर्भुजीय महामार्ग जो है इन चारों महानगरों को जोड़ता है। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर. प्रश्न नंबर इक्यासी, विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग किस देश में स्थित है? विकल्प आपके हैं रूस, इंग्लैंड, भारत या चीन। जो विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग है ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग, ये किस देश में है दोस्तों? ये है आपके रूस में। बिल्कुल इक्यासी का ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर बयासी की ओर आते हैं, परिवहन का तीव्र एवं महँगा साधन कौन सा है? कार, रेलगाड़ी, हेलीकॉप्टर या इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल लड्डू प्रश्न आपके लिए दोस्तों। परिवहन का तीव्र एवं महँगा संसाधन अभी आपका कौन सा है साधन? हेलीकॉप्टर है। इन विकल्पों के आधार पर सी ऑप्शन करेक्ट आंसर. प्रश्न नंबर तिरासी में आते हैं, अमेजन बेसिन के वर्षावन में चींटी खाने वाले जानवर का नाम बताइए। काफी डीपली क्वेश्चन है दोस्तों। स्लोथ, टूकन, बंदर या टेपीर। अमेजन बेसिन के जो वर्षावन है वहां पर चींटी खाने वाले जानवर का नाम क्या है दोस्तों? टेपीर नाम है उसका। दे ऑप्शन लाडलो याद रखने आपको। अगला क्वेश्चन है, गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन में मानसून वर्षा की अवधि कौन सी है? पहला विकल्प मध्य जून से मध्य सितंबर तक, दूसरा मध्य जुलाई से मध्य अगस्त तक, तीसरा मध्य मई से मध्य सितंबर तक, चौथा इनमें से कोई नहीं।
प्रश्न नंबर चौरासी का राइट आंसर मध्य जून से मध्य सितंबर तक की अवधि गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन में मानसून की अवधि है। ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर पिचासी है, चीड़ और देवदार क्या है? पर्णपाती वृक्ष, शंकुधारी वृक्ष, सदाबहार वृक्ष या इनमें से कोई नहीं। चीड़ और देवदार जो है दोस्तों वह किस प्रकार के वृक्ष है, ये आपसे पूछा गया पिचासी नंबर में। तो दोस्तों चीड़ और देवदार जो है वह शंकुधारी वृक्ष की श्रेणी में आते हैं। बे ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। प्रश्न नंबर छियासी, प्रधानमंत्री ने स्वच्छ भारत मिशन का शुभारंभ कब किया था? पहला विकल्प 2 अक्टूबर 2015 को, दूसरा विकल्प 2 अक्टूबर 2014 को, तीसरा विकल्प 2 अक्टूबर 2016 को, चौथा विकल्प इनमें से कोई नहीं। स्वच्छ भारत मिशन का जो शुभारंभ है प्रधानमंत्री ने कब किया था दोस्तों? 2 अक्टूबर 2014 को किया था। बे ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है प्रश्न नंबर छियासी का बे ऑप्शन 2 अक्टूबर 2014 स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत। अगला क्वेश्चन है सत्यासी, वाराणसी यानी बनारस शहर स्थित है कौन सी नदी के तट पर? पहला विकल्प गंगा नदी के तट पर, दूसरा विकल्प यमुना नदी के तट पर, तीसरा विकल्प सोन नदी के तट पर, चौथा इनमें से कोई नहीं। जो वाराणसी या बनारस जो शहर है वह किस नदी के तट पर स्थित है दोस्तों? प्रश्न नंबर जो सत्यासी आप देख रहे हैं उसका करेक्ट आंसर रहेगा गंगा नदी के तट पर है। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। अगला है अट्ठासी, रेगिस्तानी क्षेत्र की विशेषता कौन सी है? कम वर्षा, विरल वनस्पति, चरम तापमान या ये सभी। रेगिस्तानी क्षेत्र की विशेषता पूछी हुई है दोस्तों। प्रश्न नंबर जो अट्ठासी देख रहे हैं उसका राइट आंसर ये सभी रहेगा। विरल जनजात वनस्पति पाई जाती है, कम वर्षा होती है, चरम तापमान रहता है। दे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। अगला है सहारा रेगिस्तान स्थित है एशिया महाद्वीप में, यूरोप महाद्वीप में, अफ्रीका महाद्वीप में या अमेरिका महाद्वीप में। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सहारा का रेगिस्तान किस महाद्वीप में स्थित है दोस्तों? बताएं आप कमेंट बॉक्स में। सहारा रेगिस्तान जो है दोस्तों वह अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। से ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर गुण नब्बे का। नब्बे नंबर क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? सहारा मरुस्थल, थार मरुस्थल, गोबी मरुस्थल या इनमें से कोई नहीं। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल जो है दोस्तों वह सहारा का मरुस्थल है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर इक्यानवे, ठंडा रेगिस्तान है सहारा, लद्दाख, थार या कोई नहीं। ये चार विकल्प 91 के अंदर आपको दिखाई दे रहे हैं। ठंडा रेगिस्तान कौन सा है दोस्तों ये बताना है। प्यारे साथियों ठंडा रेगिस्तान लद्दाख है। बे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर इक्यानवे नंबर का रहेगा।
प्रश्न नंबर 92, भारत में असमानता का कारण क्या है? धार्मिक, जातिगत, आर्थिक स्तर या ये सभी। भारत में असमानता जो पाई जाती है उसका कारण आपसे पूछा गया है साथियों। प्रश्न नंबर बारानवे का जो राइट आंसर ये सभी रहेगा। भारत में असमानता जातिगत के कारण पाई जाती है, धार्मिक आधार के कारण पाई जाती है और आर्थिक स्तर के कारण पाई जाती है। दे ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। प्रश्न नंबर तिरानवे, सरकार द्वारा संचालित मध्याह्न भोजन की व्यवस्था संचालित है सभी स्कूलों में, सभी सरकारी स्कूलों में, सभी सरकारी प्राथमिक स्कूलों में या विशेष प्रकार के सरकारी स्कूलों में। देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन सेलेक्ट हुआ है। सरकार द्वारा संचालित मध्याह्न भोजन जो मिड डे मील है उसकी व्यवस्था संचालित किन के लिए है दोस्तों, ये बताइए। तो मेरे प्यारे साथियों यह है सभी सरकारी प्राथमिक स्कूलों के लिए बिल्कुल से ऑप्शन करेक्ट आंसर है, ध्यान रखें। प्रश्न नंबर चौरानवे है, नागरिक अधिकार आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? 1950 में, 1955 में, 1964 में या 2005 में? नागरिक अधिकार आंदोलन कब प्रारंभ हुआ दोस्तों? तो ये हुआ था दोस्तों 1955 में। बे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा 94 क्वेश्चन का। अगला है 95, नागरिक अधिकार आंदोलन चला था कहाँ पर? अफ्रीका में, भारत में, अमेरिका में या फ्रांस में? जो 1955 में स्टार्ट हुआ था कहाँ पर चला था दोस्तों? का आंदोलन चला ये बताना है, नागरिक अधिकार आंदोलन। तो ये चला था दोस्तों अमेरिका में, बिल्कुल से ऑप्शन 95 का करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 96 की ओर आते हैं, सर्वाधिक चिकित्सालय महाविद्यालय कहाँ पर है? सर्वाधिक चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ पर बने हुए हैं दोस्तों? अमेरिका में, भारत में, ऑस्ट्रेलिया में या चीन में? ये चार विकल्प आपको दिखाई दे रहे हैं। प्रश्न नंबर 96 का राइट आंसर बताएँ। 96 का राइट आंसर रहेगा दोस्तों भारत में सर्वाधिक चिकित्सा महाविद्यालय बने हुए हैं, बे ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है 96 का। संतानवे नंबर क्वेश्चन है, भारत में विदेशों से चिकित्सा पर्यटक आते हैं इलाज कराने हेतु, इलाज करने हेतु, इलाज का तरीका सीखने हेतु या पढ़ने हेतु? बताइए 97 का राइट आंसर। भारत में विदेशों से चिकित्सा पर्यटक आते हैं, बिल्कुल इलाज कराने हेतु आते हैं दोस्तों, ए ऑप्शन आपका सही आंसर है। प्रश्न नंबर अंठानवे, सार्वजनिक स्वास्थ्य व्यवस्था में इलाज होता है पूर्णतः निःशुल्क, बहुत कम कीमत पर, निःशुल्क या बहुत कम कीमत पर या ज़्यादा कीमत पर। जो सार्वजनिक स्वास्थ्य है वहाँ पर व्यवस्था में इलाज किस प्रकार से होता है? बिल्कुल निःशुल्क या बहुत कम कीमत पर हो जाता है दोस्तों, से ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 99 पे आ जाइए, निजी स्वास्थ्य चिकित्सालय होते हैं खर्चीले, सुविधा से संपन्न, विशेष डॉक्टरों से युक्त या ये सभी।
निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, जो निजी स्वास्थ्य चिकित्सालय होते हैं वह किस प्रकार के होते हैं? 99 का राइट आंसर ये सभी रहेगा। खर्चीले भी होते हैं निजी स्वास्थ्य सुविधाएँ बहुत रहती है, संपन्न होते हैं और विशेष डॉक्टर भी आपको मिल जाते हैं, तो दे ऑप्शन सही आंसर। प्रश्न नंबर सौ में आ जाइए, कोस्टारिका माना जाता है सबसे स्वस्थ देश, सबसे बीमार देश, सबसे साफ सफाई वाला देश या इनमें से कोई नहीं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोस्टारिका किस प्रकार का देश माना जाता है? तो दोस्तों यह है सबसे स्वस्थ देश कौन सा है? कोस्टारिका। यदि क्वेश्चन आ जाए सबसे स्वस्थ देश का नाम बताइए, कोस्टारिका, नोट कर लीजिए, ए ऑप्शन सही आंसर है सौ में। दोस्तों हंड्रेड लगा चुके हैं, शतक लगा चुके हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 101 में आ जाइए, विधायक होता है संसद का सदस्य, विधानसभा का सदस्य, लोकसभा का सदस्य या उपरोक्त सभी का। बताइए 101 का राइट आंसर। प्रश्न नंबर 101 का राइट आंसर रहेगा विधानसभा का सदस्य विधायक होता है, बे ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 102, मंत्रियों का चयन करता है विधायक, राज्यपाल, मुख्यमंत्री या राष्ट्रपति। बताइए दोस्तों मंत्रियों का चयन कौन करता है? प्यारे साथियों, मंत्रियों का चयन जो करता है उसको मुख्यमंत्री कहा जाता है, मुख्यमंत्री ही मंत्रियों का चयन करता है। से ऑप्शन बिल्कुल सही है 102 में। प्रश्न नंबर 103, मंत्रियों के विभागों का बंटवारा कौन करता है? राज्यपाल, राष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश या मुख्यमंत्री। ये चार विकल्प आपको दिखाई दे रहे हैं 103 के अंतर्गत। मंत्रियों के विभागों का बंटवारा कौन करता है दोस्तों? जी मुख्यमंत्री करता है। मंत्रियों के विभागों का बंटवारा मुख्यमंत्री करता है, दे ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर 104, सरकार का मुखिया कौन होता है? राज्यपाल, मुख्यमंत्री, राष्ट्रपति या विधानसभा अध्यक्ष। यहाँ पर आंसर बे ऑप्शन रहेगा, मुख्यमंत्री करेक्ट आंसर है 104 का। 105वां देखिए, समाज के अंदर लड़के लड़कियों में अंतर किया जाता है, बहुत कम आयु से, युवावस्था से, विवाह के बाद या कह नहीं सकते। समाज के अंदर लड़के लड़कियों में अंतर जो किया जाता है दोस्तों बहुत कम आयु से ही किया जाता है। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर 106, घरेलू काम का मूल्य समझा जाता है, बहुत ज़्यादा, बहुत कम, बिल्कुल नहीं या बे और से दोनों। बताइए दोस्तों घरेलू काम का मूल्य किस प्रकार समझा जाता है? यहाँ पर राइट आंसर बे और से दोनों रहेंगे। बहुत कम भी समझा जाता है, कहीं कहीं बिल्कुल नहीं समझा जाता, तो दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला है, घरेलू काम होता है कम परिश्रम वाला, ज़्यादा परिश्रम वाला, मूल्यवान या इनमें से कोई नहीं।
घरेलू कार्य जो है दोस्तों ज़्यादा परिश्रम वाला, बे ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है, लड़कियां सड़क पर समूह बनाकर या चुपचाप चलती है क्योंकि वे सुरक्षित महसूस नहीं करती, उनकी आदत होती है, वे अपने काम से मतलब रखती है, ऐसी कोई बात नहीं है। प्रश्न नंबर 108 का सही विकल्प रहेगा वे सुरक्षित महसूस नहीं करती, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 109 की और आते हैं, उत्तरी रेलवे की पहली महिला रेल इंजन इंजन चालक है। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तरी रेलवे की पहला पहली महिला रेल इंजन चालक बताना है। लक्ष्मी लाकरा, कल्पना चावला, विजय लक्ष्मी पंडित या रमाबाई। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक सौ नम्मा। उत्तरी रेलवे की पहली महिला रेल इंजन चालक इंजन चालक थी दोस्तों कौन? लक्ष्मी लाकरा, बिल्कुल ए ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 110, आमार जीबोन की लेखिका कौन है? लक्ष्मी लाकरा, रमाबाई, रुकैया हुसैन या रास सुंदरी देवी। आमार जीबोन की लेखिका कौन है दोस्तों? आमार जीबोन की लेखिका का नाम बताना है आपको 110 में। Correct answer Ras Sundari Devi, option number D correct है। प्रश्न नंबर 111, सुल्ताना का स्वप्न नामक कहानी की लेखिका कौन है? सुल्ताना का स्वप्न किसने लिखी है यह कहानी? रमाबाई, रास सुंदरी देवी, रुकैया हुसैन या सत्या रानी। 111 का करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर छः, रुकैया हुसैन ने लिखी है सुल्ताना का स्वप्न नामक कहानी से ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 112 में आ जाइए, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की शुरुआत कब हुई? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिए दोस्तों। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की शुरुआत कब हुई? 2014 में, 2015 में, 2016 में या 2017 में? प्रश्न नंबर 112 का राइट आंसर ए विकल्प रहेगा दोस्तों, पहला ऑप्शन। अगला है आपका, संचार माध्यम का रूप है फोन, टीवी, अखबार या ये सभी। संचार माध्यम का रूप है दोस्तों ये सभी, दे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा 113 का दे ऑप्शन करेक्ट है। दोस्तों जो 112 नंबर क्वेश्चन था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उसका राइट आंसर दो 2015 रहेगा, बे ऑप्शन राइट रहेगा दोस्तों, बे ऑप्शन करेक्ट है 2015। अगला क्वेश्चन 114 नंबर, प्राय सामूहिक रूप से रेडियो, टीवी, अखबार और इंटरनेट जैसे संचार के साधनों को क्या कहा जाता है? मीडिया, लोकतंत्र, विज्ञापन या ये सभी। बताइए 114 का राइट आंसर।
प्रश्न नंबर 114 का राइट आंसर रहेगा मीडिया कहा जाता है, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर 115 में आ जाइए, इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर का चलन प्रारंभ हुआ था 1930 के दशक में, 1940 के दशक में, 1950 के दशक में या 1960 के दशक में। इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर का जो चलन प्रारंभ हुआ था दोस्तों वह हुआ था 1940 के दशक में, बे ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर 116, जब सरकार संचार माध्यम को किसी घटना की खबर छापने से रोकती है तो इसे क्या कहा जाता है? सेंसरशिप, वीटो शक्ति, लॉर्डशिप या तानाशाही। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जब सरकार संचार माध्यम को किसी घटना की खबर छापने से रोकती है दोस्तों तो उसे सेंसरशिप कहा जाता है। विकल्प नंबर ए बिल्कुल सही है 116 में। प्रश्न नंबर 117 में आते हैं, राजस्थान का राज्य पक्षी कौन, कौन सा है? ये हमारा राजस्थान पुस्तक आ चुकी है दोस्तों सातवीं क्लास की। राजस्थान का राज्य पक्षी का नाम बताइए दोस्तों, मोर, गोडावण, तोता या कबूतर। राजस्थान का राज्य पक्षी गोडावण है दोस्तों। बी ऑप्-, बे ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा 117 में। 118वां है, राजस्थान में सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? विकल्प पहला करौली, दूसरा उदयपुर, तीसरा श्री गंगानगर या माउंट आबू। सदाबहार वन राजस्थान में कहाँ पाए जाते हैं? तो दोस्तों ये पाए जाते हैं माउंट आबू में। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर है प्रश्न नंबर 118 का। प्रश्न नंबर 119 है, मिलान करना है दोस्तों, आपको मिलान करना है। ये चार विकल्प आपके सामने है दोस्तों। सूची एक को सूची दो से मिलान कीजिए। सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य, राष्ट्रीय मरु उद्यान वन्य जीव अभ्यारण्य, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। इनमें क्या पाया जाता है, क्या विशेषताएं हैं, उनको सुमेलित कीजिए दोस्तों। एक सौ उन्नीसवां प्रश्न, एक सौ उन्नीसवें में देखिए, पहले में दूसरा रहेगा सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य में उड़न गिलहरी पाई जाती है दोस्तों, उड़न गिलहरी। अगला है राष्ट्रीय मरु उद्यान वन्य जीव अभ्यारण्य में दोस्तों क्या पाया जाता है? गोडावन पाया जाता है, बिल्कुल। अगला है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, वहाँ पर बाघ पाए जाते हैं दोस्तों। और केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान में साइबेरियन क्रेन यानी सारस आते हैं, बिल्कुल ये सुमेलित हो चुका है एक सौ उन्नीसवां। प्रश्न नंबर 120 में आते हैं। एक सौ बीसवां है धात्विक खनिज समूह की पहचान कीजिए। सीसा, तांबा, लोहा, सीसा, संगमरमर, जिप्सम, आपको धात्विक खनिज ढूंढने हैं। तांबा, मैंगनीज, चूना पत्थर या ग्रेनाइट, तांबा, अभ्रक। बताइए 120 का राइट आंसर। धात्विक खनिज का समूह बताना है दोस्तों 120वें में।
120 का राइट आंसर सीसा, तांबा, लोहा, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर रहेगा 120 का। आगे बढ़ते हैं 121वें की तरफ। प्रश्न नंबर 121 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। चंदेरिया सीसा जस्ता शोधक यंत्र किस जिले में स्थित है? चित्तौड़गढ़, जयपुर, जैसलमेर या नागौर? चंदेरिया सीसा जस्ता शोधक यंत्र कहाँ पर लगा हुआ है दोस्तों बताइए? ये लगा हुआ है मेरे प्यारे साथियों चित्तौड़गढ़ में, बिल्कुल ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है 121 का। 122 की तरफ बढ़ते हैं। रबी की फसलों के समूह की पहचान कीजिए। रबी की फसलों का कौन सा समूह सही है? बाजरा, सरसों, चावल। दूसरा है मक्का, गेहूं, गवार। तीसरा मूंगफली, तिल, कपास। चौथा गेहूं, चना, सरसों। बताइए दोस्तों रबी की फसलों का कौन सा समूह सही है? 122 का राइट आंसर रहेगा गेहूं, चना, सरसों, ये रबी की फसलों का समूह है। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 123, जल संरक्षण हेतु सिंचाई की उत्तम विधि कौन सी है? नहरों द्वारा, खुले धोरों द्वारा, बूंद बूंद सिंचाई एवं फुहारे द्वारा या तालाब द्वारा। बताइए जल संरक्षण हेतु सिंचाई की उत्तम विधि कौन सी है मेरे प्यारे साथियों? वह रहेगी आपकी बूंद बूंद सिंचाई एवं फुहारे द्वारा सिंचाई करना। से ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है 123 में। 124 की ओर आते हैं अब। कृषि विपणन बोर्ड मदद करता है किसान की, शिक्षक की, विद्यार्थी की या पशुपालक की। ये चार विकल्प आपको दिखाई दे रहे हैं। कृषि विपणन बोर्ड किसकी मदद करता है दोस्तों? तो दोस्तों ये किसान की मदद करता है। ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर 125, कृषि उपज मंडी में मध्यस्थों मध्यस्थों से वसूला जाता है बाजार शुल्क, लाइसेंस शुल्क, सेवा शुल्क या परीक्षा शुल्क। देखिए कृषि उपज मंडी में मध्यस्थों से क्या वसूला जाता है दोस्तों? ये वसूला जाता है मेरे प्यारे साथियों लाइसेंस शुल्क। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर 125 का। प्रश्न नंबर 126 में आते हैं। वीडियो को लाइक कर लीजिए, आपके लिए कितनी मेहनत की जा रही है। 126वां है, राजस्थान में निम्नांकित में से कौन सा उद्योग बड़े उद्योग की श्रेणी में आता है? घानी तेल, शहद, सूती वस्त्र उद्योग या खादी सिल्क। बड़े उद्योगों की श्रेणी में आता है दोस्तों सूती वस्त्र उद्योग, बिल्कुल से ऑप्शन करेक्ट आंसर 126 का। प्रश्न नंबर 127 है, कौन सी वस्तु राजस्थान से निर्यात नहीं की जाती है? राजस्थान से निर्यात कौन सी वस्तु नहीं होती है? ऊन, जवाहरात, पेट्रोल या संगमरमर पत्थर। ये चार विकल्प आपको दिखाई दे रहे हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर 127 में पहुंचे हम। 127 का राइट आंसर बताइए, राजस्थान से कौन सी निर्यात नहीं की जाती है? तो पेट्रोल निर्यात नहीं किया जाता है, से ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला 128वां, राजपुताने का कर्ण किसे कहा जाता है? पहला विकल्प महाराज राय सिंह, दूसरा विकल्प महाराणा सांगा, तीसरा मिर्जा राजा जयसिंह, चौथा महाराणा प्रताप। राजपुताने का कर्ण किसे कहा जाता है मेरे प्यारे साथियों? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
राजपुताने का कर्ण महाराजा राय सिंह को कहा जाता है। ए विकल्प बिल्कुल सही है एक सौ अट्ठाईस का। एक सौ उनतीसवां है, विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? पहला विकल्प महाराणा प्रताप, दूसरा सवाई जयसिंह, तीसरा महाराजा सूरजमल, चौथा महाराणा कुंभा। विजय स्तंभ किसने बनवाया था दोस्तों? बिल्कुल महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया। दे ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला एक सौ तीसवां, चेतावनी रा चूंगटिया नामक प्रसिद्ध सोरठे किसने लिखे थे? चेतावनी रा चूंगटिया केसरी सिंह बारहठ ने, अर्जुन लाल सेठी ने, जोरावर सिंह बारहठ ने या राव भोपाल सिंह खरवा ने? चेतावनी रा चूंगटिया सोरठे किसने लिखे हैं दोस्तों? ये लिखे हैं केसरी सिंह बारहठ ने। बिल्कुल ए ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्यारे साथियों एक सौ इकतीसवां है, राव सवाई कृष्ण सिंह ने के समय में बिजोलिया की जनता से लाग ली जाती थी। अड़तालीस प्रकार की, चौरासी प्रकार की, अट्ठासी प्रकार की या चौवालीस प्रकार की। कितने प्रकार के कर लिए जाते थे सवाई कृष्ण सिंह के समय बिजोलिया की जनता से दोस्तों? ये लिए जाते थे चौरासी प्रकार के कर लिए जाते थे, लागते या ली, लाग ली जाती थी। बे ऑप्शन करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर 132 है, मिलान करने वाला प्रश्न है दोस्तों। एक तरफ आपको प्रजामंडल दे रखे हैं, दूसरी तरफ उनके संबंधित नाम दे रखे हैं। मारवाड़ प्रजामंडल, मेवाड़ प्रजामंडल, जयपुर प्रजामंडल, बीकानेर प्रजामंडल, कोटा प्रजामंडल। कौन कौन इनसे संबंधित है ये आपको बताना है। तो राइट आंसर अब आप देख लीजिए। पहले में चौथा रहेगा मारवाड़ प्रजामंडल से संबंधित है जय नारायण व्यास। दूसरे में पहला रहेगा मेवाड़ प्रजामंडल से माणिक्यलाल वर्मा। तीसरे में तीसरा जयपुर प्रजामंडल जमनालाल बजाज। चौथे में पांचवा बीकानेर प्रजामंडल मगाराम वेद और कोटा प्रजामंडल पंडित अबिन हरि। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस प्रकार के। एक सौ तैंतीसवें की ओर बढ़ते हैं। आज़ादी से पूर्व राजस्थान में कौन सी कुप्रथाएं प्रचलित थी? सती प्रथा, डाकण प्रथा, बाल विवाह, उपरोक्त सभी। बताएं दोस्तों, आज़ादी से पूर्व राजस्थान में कौन सी कुप्रथाएं प्रचलित थी? 133 का सही आंसर उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर दे सही रहेगा। प्रश्न नंबर 134, 1819 में आधुनिक शिक्षा का पहला स्कूल कहाँ खोला गया था? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जयपुर, अजमेर, उदयपुर या जोधपुर? 1819 में आधुनिक शिक्षा का पहला स्कूल कहाँ खोला गया था दोस्तों? ये खोला गया था अजमेर में। बिल्कुल बे ऑप्शन सही आंसर है। 135 की ओर आते हैं, फिर से मिलान करने वाला क्वेश्चन है। एक तरफ आपको प्रथाएं दे रखी है, दास प्रथा, अमृता देवी, मेयो कॉलेज, विद्या भवन। अलग अलग तरीके के क्वेश्चन है, आपको सुमेलित करना है। जल्दी से बताइए 135 का राइट आंसर।
तो देख लीजिए दोस्तों, राइट आंसर क्या रहेगा? दास प्रथा जो है दोस्तों एक कुरीति है। अमृता देवी खेजड़ली आंदोलन से संबंधित है। मेयो कॉलेज कहाँ पर है? अजमेर में स्थित है। और विद्या भवन कहाँ पर है? उदयपुर में स्थित है। मिलान कर लीजिए दोस्तों, बिल्कुल 135 का मैंने आंसर बता दिया है। 136वां आपके सामने आ चुका है। आवश्यक नियमों व कानूनों का संग्रह उनके आधार पर किसी संस्था या देश का संचालन किया जाता है, क्या कहलाता है? संग्रहालय, संविधान, विद्यालय या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर 136 का राइट आंसर संविधान बे ऑप्शन रहेगा। अगला प्रश्न, 26 जनवरी 1950 को हम महत्वपूर्ण दिवस के रूप में याद करते हैं क्योंकि इस दिन संविधान निर्मित हुआ, संविधान सभा का गठन हुआ, संविधान लागू हुआ या हमारा देश आज़ाद हुआ। 26 जनवरी 1950 का दिन महत्वपूर्ण क्यों है दोस्तों, ये बताइए। क्योंकि उस दिन हमारा संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 का। से ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा एक सौ सैंतीस का। एक सौ अड़तीसवां फिर मिलान वाला क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों आपके सामने, ये लीजिए। स्तंभ ए को बे से सुमेलित करना है। जयनारायण व्यास, गोकुल लाल असावा, हीरालाल शास्त्री, बलवंत सिंह मेहता। सीटियां दे रखी है दोस्तों, किस स्थान से संबंधित है? तो प्यारे साथियों आप देख सकते हैं जयनारायण व्यास जोधपुर से संबंधित है, ठीक है। और गोकुललाल असावा जो है शाहपुरा से, भीलवाड़ा से संबंधित है। हीरालाल शास्त्री जयपुर से संबंधित है और बलवंत सिंह मेहता जो है वे आपके उदयपुर से संबंधित है। इस प्रकार से ये इनका सुमेलित हुआ। दोस्तों ये थे सेवन्थ क्लास की जो नई वाली बुक है NCERT की, उसके कुल 138 क्वेश्चन देते हैं, देख लिए हैं। सिक्स क्लास की बुक का वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आपने अभी तक नहीं देखा तो ज़रूर देखें। आठवीं क्लास की जो बुक का निचोड़ है चारों पुस्तकों का, कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो मैं कल लेके आऊँगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना है दोस्तों। वीडियो आपको किस प्रकार का लगा अपनी राय ज़रूर बताएं और दोस्तों इस वीडियो के बारे में ज़रूर कमेंट करें और कौन-कौन से आपको कौन-कौन सी पुस्तकों के वीडियो चाहिए और वो भी कमेंट बॉक्स में बताएं ताकि हम उनके वीडियो लेके आएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.